आपका स्वागत है आशा करता हूँ आप लोग भी बहुत अच्छे होगें आज हम इस वीडियो में दिपावली के आशर पर किये जाने वाले तोट का परियोग इस परियोग को इस तिरी पूरूश कोई भी कर सकता है कि क्यों की यह धन प्राप्ती के लिए है अन धन से भंडार भरा रहे इसके लिए है तो मित्रों अगर आपके हाथों धन नहीं आते हों धन के चलते तंगहाली परसानी से जूज रहे हों फिर भी आप सफल नहीं बन पाते हों तो इस उपाय को दिपावली के दिन ज्यरूर करें तो मित्रों अब आप इस वीडियो को अच्छी तरह से समझें तो साथियों कोई भी बुटी या पाउधा धन प्राप्ती के लिए या किसी भी काम के लिए लेना है तो सड़क और रोड के किनारे का कोई पाउधा नहीं या सुनने होता है समसान भूमी से नौल लें ये भी कारगर नहीं होता है आप पौधों को खेट से लाँ जंगल धारियों से लाँ या पावर फूल रहता है तो मित्रों अब आप स्क्रीन पर देखें जिसका नाम है चीचिरा अपामार्ग लटजीरा वोगा अधजाला जगा जगा भासाओं में जगा जगा नाम है हिंदी में इसे अपामार्ग बोलते हैं कीचिरा बोलते हैं तो अच्छी तरह उसे देख लें तो मित्रों उसका ये ही या पाउधा है देखें तो इस पाउधे को पहले से ढूड कर रखें और दिपावली के दिन सुबह केवल जाकर इसका जड़ को लेना है तो मित्रों दिपावली के दिन सुबह में आसनान करने के बाद आप इस पाउधे के पास जाएं जहां पहले से आपने ढूड कर रखा है और हमें केवल यह जड़ लेना है मित्रों इतना इधर को काड़ के फ्यट दिए अब मित्रों वहां जाकर जड़ के पास पहले नमस्कार करें पाउधे को और फिर धन प्राप्ति के लिए धन आगमन के लिए चारो दिशाओं से धन आने का रास्ता खुला हो जाएं यह सब विंती इस पाउधे से करें और करने के बाद आप उस पाउधे को पक्ड़े और एक ही जटके में उखार कि ताकि पूरा जड़ उखड जाया एक ही बार में अराम से उखारिएगा तो उखार लेना है और उखारने के वाजमित्रों घर लाकर जड़ को अलग कर दिजिए और पता तना को अलग करके हटा दिजिए क्यों जड़ को लिजिए और जड़ लेकर साब सुथरा पानी से धोलें और धोने के बाद उसी समय अपने पूजा अस्तल में रखनें लाकर अब रातरी में लचमी पूजन के समय अब वहाँ आप बैठें घी का दिपक जलाए शुगंदित धूप बती जलाएं मा लचमी का फोटो रखें और मा लचमी के चल्णों के नीचे इस जड़ को रख दें और रखने के बाद अब क्या क्या कमना है क्या मनो कमना है आप मा लचमी से मांगें और मांगने के बाद पूजा समाप करके वहाँ से उठ जाएं उस जड़ को वहीं पड़ा रहने अब सुबाह में असनान करने के बाद इस जड़ को लेकर अपने बाधने के अनुसार अगर पतली पतली जड़ है तो उसको मोड माल के मोटी कर लें इतनी सी और नाल धागे में बाध कर अपने दाहिने बाजू में बाध है अगर इस तरी है तो अपने बाहें बाजू में बाढ़ेंगे अब आपका यह धन दाता बुटी कार्य करना चालू कर देगा तो मित्रों यह ऐसा बुटी है कि पूरे साल आपके घर में अन धन से भंडार भरा रहेगा और धन आने के सभी रास्ते खूल जाएंगे धन तेजी से आएंगे पूरे साल आपका घर परिवार खुशाहाल बना रहेगा यह ऐसा उपाय है मित्रों यह धन प्राप्ति के लिए गरीबी दूर करने के लिए यह एक अचूक भिपावली उपाय है तो मित्रों आप इसे करके लाब उठा सकते हैं पूरे साल आपके हाथों धन तेजी से दोरते हुए आएंगे वीडियो के कमेंट बक्स में जय सिरी राम जरूर लिखें तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजे इजाज़त नमस्कार